बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक. आप लोग जो लोग हम लोगों को सुन रहे थे या मुझे सुन रहे थे mostly, so I am very excited to introduce a new series. हमने सीरीज़ का नाम शुरू में लिखा किलर सीवी, मगर इसको थोड़ा सा नीचे ले आया to make it more practical and call it how to create a CV. और प्लान हमारा ये है, लॉन्ग टर्म प्लान ये है कि अब जो सा है सॉफ्ट स्किल्स या करियर बिल्डिंग जो स्किल्स हैं उसके ऊपर हम थोड़ा सा काम करना शुरू करते हैं। हमने टेक्नोलॉजी पे काफ़ी काम कर लिया है, अब हम मोस्टली क्लाउड जर्नी की तरफ है और सिक्योरिटी में भी हमारे पास काफ़ी अच्छी सर्टिफिकेशन है। So we are focusing twenty twenty one from my side to be helping people जो सा है उनको मेंटरिंग करने के लिए और उनकी सॉफ्ट स्किल को डेवलप करने के लिए। So this series is the very first step, so please give us your feedback if you think how we can improve it. So creating a CV, आज हम उसके बारे में बात करने लगे हैं। अभी वक्ती तौर पे हम उसे मैनेजमेंट साइंसेज के नीचे रखेंगे, मगर लॉन्ग टर्म प्लान ये है कि हम करियर बिल्डिंग या सॉफ्ट स्किल से रिलेटेड एक कैटेगरी बना के और उसके अंदर डालेंगे। मगर you can always watch our video on a YouTube या फेसबुक या हमारी वेबसाइट से आपको पास सारा कुछ अवेलेबल है। तो विदाउट अ फर्दर ड्यू शुरू करते हैं how to create a CV, ठीक है। सो अमेजिंग बैनर जो हमारे हमारे जो ग्राफिक्स की टीम है उसने इसने प्रोड्यूस किया। सीरीज़ का नाम हम किलर सीवी नहीं रख रहे, introduction how to write a CV के नाम पे रखेंगे। सो, आज का एजेंडा जो सा है CV is your brand, ठीक है, या रिज्यूमे इज़ योर ब्रांड, और उसके बारे में सम टिप्स की हम बात करेंगे और उसके बाद हम मूव करेंगे एक type of CV which is called chronological CV, ठीक है, और देखेंगे कि उसको कहाँ यूज़ किया जाता है और वो डिफरेंट टाइप ऑफ सीवी से कहाँ से डिफर करती है। और इधर थोड़ी सी मैं लेज़ी अप्रोच यूज़ करूँगा। मेरे पास तीन चार अच्छे लिंक्स हैं जो हम लोग यूके के अंदर बहुत फ्रीक्वेंटली और यूरोप के अंदर बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं, तो I would share those links with you guys, ठीक है। तो मूव ऑन करते हैं। So your CV is your brand, ठीक है। आपको जो जो इंटरव्यूअर है या जो बंदा सॉर्टिंग का काम कर रहा है उसके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता। और नॉर्मली इसके इस पे मैं एक इंटरेस्टिंग स्टोरी ये सुना सकता हूँ कि जब मैं यूके में आया तो पहली दफ़ा तो मेरे माई मैनेजर टोल्ड मी कि भाई यार हमारे पास इस बार बहुत ज़्यादा सीवी आया। मैं कहा कितने सीवी आए? कहता thirty four CVs, and I was like okay that's interesting. हमने नेटवर्क इंजीनियर पाकिस्तान में हायर करना है तो ढाई सौ आते हैं तो उठा के it's a nightmare job. Anyway, so हम अब मसला ये जब बंदा आपका सीवी देख रहा होता है उसका पहला इंट्रोडक्शन है, उसे नहीं पता आप पीछे से क्या आपके अमेजिंग स्कोर्स क्या हैं या आपकी अचीवमेंट्स क्या हैं, तो आपके सीवी ने उसे बताना होता है। तो your CV is your brand. और अब आजकल तो बहुत सारी डिफरेंट टेक्निक्स आ रही हैं, लिंक्डइन के प्रोफाइल्स आपके पास हैं, कुछ लोग क्रिएटिविटी के लिए यूट्यूब की वीडियोस आपको आपको भेजते हैं, तो वो सारा कुछ आप उसके अंदर डाल सकते हैं। अच्छा, अब क्रिएटिंग योर ब्रांड जो सा, अब आपने अपने आप का ब्रांड बनाना है। सो एक प्रोफेशनल सीवी जो सा है is looks very decent, very slick और वेरी लीन होता है। ये नहीं है कि पाँच पेजेस या दस पेजेस का ऐसे दे दो, मेरे पास टाइम नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं सीवी सॉर्ट आउट कर रहा हूँ तो मेरे पास टाइम नहीं है पाँच पेजेस का सीवी देखने के लिए। मैं मोस्टली पहला पेज देखूंगा, दूसरा स्किम करूंगा एंड I am done, ठीक है। And important part of applying कि CV जो सा is important part of applying, बंदा आपसे मिला नहीं हुआ, और ये आपकी अपॉर्चुनिटी होती है। CV आपको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है to showcase your skill, your experiences, your achievement. बहुत ज़्यादा भी नहीं करना, बहुत कम भी नहीं करना, तो बैलेंस अप्रोच होनी चाहिए, ठीक है। So the way to get started is to quit talking and begin doing, <laughs> ठीक है। अच्छा, अब राइटिंग CV के अंदर ना दो चार की पॉइंट्स जो मैं यहाँ पे हाईलाइट करता चलूँ। Let me let me take a pen here, pen है नहीं मेरे पास, कि दो पेजेस आर मैक्सिमम। अच्छा, मुझे याद पड़ता है कि कुछ साल पहले कोई मुझे कहता था, काशिफ यार तेरा CV बहुत लंबा है और you have to trim it down. I was like you hate me, I don't like you, ठीक है, I don't want to talk to you, ठीक है, ये मेरा एटीट्यूड होता था। But truly, more people I hire, more people I do interviews, more CVs I have gone through, और I can understand what was the problem. Problem is कि अगर मैंने पाँच CV या दस CV यूज देखने हैं एक घंटे के अंदर, ये बड़ी जनरस मैं टाइम बता रहा हूँ आपको, तो I want my CV to be very slick and very lean. Unnecessary wording की आपको उसको ज़रूरत नहीं। कुछ लोग कोशिश कर रहे होते हैं यार चार सफ़े आधी बन जाए किसी तरह, वो चार सफ़े ने फ़ायदा नहीं देना आपको, ठीक है। And CV for research and academic role के लिए मेरे ख्याल में कैन बी लॉन्गर, ठीक है। मैंने दो चार साल में ना पिछले थोड़ा एकेडमिया के साथ काम किया, तो आई नो रफली एकेडमिक रिसर्च के अंदर maybe you need to talk about methodology, procedures, और जो एब्स्ट्रैक्ट या रिसर्च पेपर जो आपकी पब्लिकेशन है उसकी आप डिटेल डालते हैं तो ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। एंड रिसेंटली मैंने एक्सपीरियंस किया, I mentor a lot of people across Europe, तो आई केम अक्रॉस कुछ लोगों को, उन्होंने कहा just give us a one page CV, ठीक है। One page is very very challenging, ठीक है। मगर what you need to do, you need to align yourself कि आपने देखना है कि जो बंदा उसको स्किल सेट चाहिए वो मांग रहा है, वो आपने डालनी CV में। से फॉर एग्जांपल मैं हमें एक नेटवर्क मैनेजमेंट इंजीनियर चाहिए जो नेटवर्क मैनेजमेंट का एक्सपीरियंस हो उसे, ठीक है। आप उसके अंदर उसे कहानी सुनाने लग जाएं जी आपने uh, जो सा है कोडिंग की हुई है या कुछ इस तरह का काम किया हुआ है और मुझे सोलर विंड्स का इंजीनियर चाहिए, तो try to put SolarWinds stuff first और उसके बाद secondary and third. Like it's rather have ten different things for a portfolio और उसमें से सिर्फ क्वालिटी पे फोकस करें, quantities doesn't matter, quality matters. अच्छा, और उसके अंदर ना फिर avoid repeating and vague statement. Say for example मैंने यहाँ से ये स्टेटमेंट डाली हुई है, computer science graduate with two years work experience. अब two year work experience with strong communication skill, हम लोग जो जिनके लिए इंग्लिश नेटिव लैंग्वेज नहीं है, we think it's brilliant statement यार, ठीक है। अब जब यहाँ पे मुझे आके एक्सपीरियंस हुआ, what is that कि computer science graduate with two years experience as system admin, अब मुझे और इंफॉर्मेशन मिल रही है साथ, ठीक है। अब आप ये कह रहे हैं काशिफ भाई, आप एक साइड पे कह रहे हैं दो पेजेस करने और दूसरी साइड पे आप लंबा सा पैराग्राफ डाल रहे हैं। लंबे पैराग्राफ का ये मतलब है कि डूइंग वर्ब्स और लाइक एविडेंस देने हैं आपने साथ, ठीक है। अब इसमें इस स्टेटमेंट से मुझे पता चल गया, हाँ यार ये कह रहा है कि इसकी कम्युनिकेशन है, किस किस्म की कम्युनिकेशन है, क्या वर्बल कम्युनिकेशन है, क्या स्टेज पे परफॉर्मेंस करता है, क्या किस किस्म की कम्युनिकेशन है, ठीक है। अब support skill with the evidence, how कि आपके पास जो स्किल्स हैं, एक नॉलेज होती है और एक स्किल होता है। नॉलेज आपने यूनिवर्सिटी से, डिग्री से, सर्टिफिकेशन से हासिल कर लिया, स्किल होती है जो आप प्रैक्टिकल लाइफ से हासिल करते हैं, ठीक है। You need to differentiate between them, ठीक है। कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट है, विद टू इयर्स का एक्सपीरियंस है, system admin assisting with the servers deployment and troubleshooting. अच्छा ठीक है, अब किस किस्म के सर्वर हैं, we can work that one. Strong communication skill when delivering presentation to the senior management, oh that's very interesting. इस बंदे को सीनियर मैनेजमेंट से बात करने का तरीक-, तरीक़ेकार आता है। Liaising with technical and non technical stakeholder. अच्छा, इसे टेक्निकल लोगों से भी बात करने का तरीका पता है, नॉन टेक्निकल भी। अगर नॉन टेक्निकल को जाके कहेगा यार तेरा आई पी वी फोर का जो सबनेट मास्क है ना वो स्लैश ट्वेंटी फोर का है, उसका तो दिमाग फटना है, उसने कहना यार इसको, इससे नहीं मैंने बात करनी, ठीक है। I have, I have an experience with dealing with कुछ डेवलपर्स के साथ, एंड सम टाइम आई हैव आई बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है to communicate that information back to a layman term, ठीक है। So it's, it's, it's a skill, it's a skill which lot of employers are looking for, जिसे हम सॉर्ट ऑफ सॉफ्ट स्किल की कैटेगरी में डाल देते हैं। मगर आई होप आपको यहाँ तक जो पॉइंट मैं पा-, पास ऑन करना चाह रहा हूँ, टू पेजेस का सीवी, अननेसेसरी वर्ड नहीं चाहिए और एविडेंस देने हैं साथ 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 स्किल के कि हाँ अब ये दू-, जो दूसरा पैराग्राफ है इट्स नॉट अ परफेक्ट, ये मैंने अभी, अ, स्लाइड बनाते हुए लिखा है, मगर आपको, अ, रफली दर दर सर्वर एंड डिप्लॉयमेंट भी करता रहे, टेक्निकल नॉन टेक्निकल और सीनियर मैनेजमेंट। अब यहाँ सीनियर मैनेजमेंट में अगर अब मैं बोर्ड, बोर्ड प्रेजेंटेशन डाल देता तो और सीनियर लेवल पे चला जाता, ठीक है। अच्छा, राइटिंग सीवी के कुछ, कुछ टिप्स जो आप लोगों को सबको पता है, स्पेल चेक करने हैं, ग्रामर करना है, यूके यूएस स्पेल चेक। अगर आप के कंट्री में यूएस बेस्ड इंग्लिश बोली जाती है तो organisation Z A T I O N और S A T I O N बड़ा ऑफेंसिव फील करते हैं। अच्छा, don't need your picture, okay, it's not necessary to put a picture, date of birth, passport number, marital status, ये इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। मेरे नज़दीक पर्सनली व्हाट आई बिलीव कि अच्छे फॉर्मेटेड सीवीज़ के अंदर इस तरह की इंफॉर्मेशन डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसे आगे चलते हैं तो एक type of CV is called chronological CV. अब आप सोच रहे होंगे यार ये Chronological क्या है, कभी हमने नाम नहीं सुना, आपने स्किल्ड सीवी का शायद नाम सुना, स्किल्ड सीवी नेक्स्ट लेवल पर आती है। Your employer and work experience is usually on front page listed in reverse chronological order. कि आपने जिस ऑर्गेनाइजेशन में सबसे लेटेस्ट, लेटेस्ट काम किया है सिर्फ आप उस, उस, उससे शुरू करते हो फिर नीचे लेके जाते हो, ठीक है। अक्सर मुझे यूके के अंदर ये, ये चैलेंज आता है कि यार काशिफ भाई मैं जो सा सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी कर रहा था, या मैं टैक्सी ड्राइविंग कर रहा था, या मैं टेस्को या सेंसबरी या किसी रिटेल शॉप में काम कर रहा था, अब मैं आईटी में आना चाहता हूँ, मैंने सीसीएनए कर लिया या मैंने ये कर लिया और मेरे पास पाकिस्तान से भी कोई डिग्री थी या इंडिया से डिग्री थी, ठीक है, तो मैं उसको यही कहता हूँ कि सीवी को दो पीसीज में डिवाइड कर लो, ठीक है, और मोस्ट रिसेंट एक्सपीरियंस को ऐड करो जो रेलिवेंट हो और बाकी पीछे ले जाओ, ठीक है।
And if you have some relevant work experience in the area of deployment. So जो लोग पहली दफ़ा आईटी के अंदर आना चाह रहे हैं और उनके पास पीछे background experience is not relevant, तो chronological CV is, is the best CV for them, ठीक है। अच्छा, उसके टेम्पलेट क्या होता है? टेम्पलेट ये कि आपका नाम होना चाहिए और try to have your name bolder, कि आपका नाम बोल्ड हो ताकि उसको देखते साथ ही पता चल जाए ये काशिफ का सीवी है। आपका एड्रेस होना चाहिए, कुछ लोगों को मैंने देखा दो दो एड्रेसेस डाले होते हैं, ठीक है। ईमेल होना चाहिए, फ़ोन नंबर होना चाहिए और लिंक्डइन। और ईमेल एड्रेस की जब भी बात आती है तो हमारे जहन में क्या चीज़ आती है कि ईमेल एड्रेस जो सा है ये ना हो, ठीक है। कि ये इस वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट के कुछ लोगों के जो ईमेल एड्रेसेस है are not professional looking, please try to make your email address professional looking, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो सा है प्रोफाइल। प्रोफाइल के बारे में ऑप्शनल है, but I would suggest to put a profile, क्योंकि कभी ऐसा होता है कि मेरे पास टाइम नहीं है और मैं बहुत सारे सीवी से जा रहा हूँ तो मैं सिर्फ प्रोफाइल रीड करके हल्का सा स्किम करता हूँ और प्रोफाइल में मुझे पता चलता है ten years experience, done this this and that, ठीक है। तो profile is very very important, जिससे जो सा है मुझे थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि यार इसके पास दस साल का आईटी का एक्सपीरियंस है, दो साल का आईटी का एक्सपीरियंस है, two years experience is like very good for for entry level jobs. अच्छा, degree first, not interested in your tenth grade score, मगर कुछ लोग एंटर करते हैं, नो ऑब्जेक्शन अराउंड इट, मगर try to focus more on your degrees. अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, जब आप एज अ फ्रेशमैन जा रहे होते हो ना, तो आई एम वेरी इंटरेस्टेड कि मैं अगर नेटवर्क इंजीनियर के रोल या डेवलपर के रोल के लिए आपको बुला रहा हूँ तो आपने मुझे ये बताना है कि आपके सीवी के अंदर जो है आपको आपने डिग्री के अंदर कौन से प्रोजेक्ट्स किए हैं या डिग्री में क्या सब्जेक्ट है। I am not interested you study database management system, I am not interested you studied social studies और religious studies in your in your degree program. What I am interested in कि इस रोल के लिए कौन कौन से आपने सब्जेक्ट्स पढ़े हैं, तो try to highlight those thing, क्योंकि जब हम सारी चीज़ें करते हैं तो सीवी फिर दो सफ़ों से आगे की स्टोरी प्रॉब्लम हो जाती है। तो try to cover up those stuff in a very intelligent way, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो सा है Chronological CV के अंदर एक पॉइंट ये आ जाता है, रेलिवेंट वर्क एक्सपीरियंस डालना है और एक्सपीरियंस इन रिवर्स डालना है, जिसकी हम लोग पहले बात कर चुके हैं कि अगर आपके पास चार साल का एक्सपीरियंस है और आपने चार जॉबें चेंज की हुई हैं तो यूं करें। इंटरव्यू की अभी हम बात नहीं कर रहे कि इंटरव्यू में क्या करना है, maybe maybe it's an idea how to conduct an interview, how to prepare for an interview, ठीक है। अदर वर्क एक्सपीरियंसेस, ठीक है, not relevant, pull out task and skill that is relevant. Say for example, मैं रिटेल में काम करता था और मैं कैशियर था, मगर कैशियर के रोल के अंदर अब यहाँ पे मैं हेल्प डेस्क के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, टेक्निकल हेल्प डेस्क। तो क्या चीज़ मेरा एम्प्लॉयर देखना चाहता है? My communication skill, my engagement skill, talking to the different type of people. So ये सारी चीज़ें आप लोग एड अप कर सकते हो उसके अंदर, बजाय इसके कि आपने बताना है कैश गिनता था, और बाकी काम करता था। You need to pull out और हाईलाइट वो चीज़ें जो आपको एग्जिस्टिंग जिस रोल के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हो उसमें हेल्प करे कि यार हाँ ये जस्टिफाई करे। अगेन मैंने क्या कहा था, CV is your brand, you need to sell it, you need to sell your skills, ठीक है। Interest, okay, don't lie, you get caught. <laughs> मुझे अच्छी तरह याद है एक लड़का था, उसने कहा जी फुटबॉल इज़ माई इंटरेस्ट, और उसने पूछा कि कौन सी फुटबॉल टीम है, तो he was not able to answer कि भाई उसमें एक फुटबॉल टीम का आंसर कर दिया मगर वो ही गॉट कॉट, ठीक है। अच्छा रेफरेंसेस, अच्छा रेफरेंसेस जो से हैं कुछ लोग सजेस्ट करते हैं कि to write the references, not to write the references. What I normally suggest people, references would be provided on request. और उसके अंदर जो से है एक चीज़ मेक श्योर कर लेंगे, पिछले दिनों भी एक बंदे के साथ इंसिडेंट हुआ कि उसने कुछ लोगों के, दो बंदों के रेफरेंसेस डाल दिए, उनके पास जब गए they they were they feel very offended कि यार इसने मेरे से पूछे बगैर ही मेरे रेफरेंसेस दे दिए। So these these are very very important things. अच्छा कुछ samples, let's look at the samples, और maybe that's that's pretty much we would we would call it a day. अच्छा ये जौन सी है ना, ये ऑक्सफोर्ड ब्रुक्स के नाम पे एक वेबसाइट है, वहाँ पे ये जॉब डिस्क्रिप्शन आई हुई है, ये सैंपल उधर से ही मैंने उठाया है, ठीक है, ब्रुक्स ए सी डॉट यू के, ठीक है। इसके अलावा भी हमारे पास एक और सैंपल है, पहले ये यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। ये Chronological CV बना हुआ है, ठीक है, और आप ये देखें इसमें नाम है उसका बहुत क्लियर है, उसका एड्रेस क्लियर है, ईमेल एड्रेस और phone number. I am a final year maths graduate, ठीक है। अब मुझे इस इसके साथ मसला ये इंडेंटेड नहीं है, ये एक लाइन यहाँ ख़त्म हो रही है यहाँ, इसको ये सॉर्ट आउट किया जा सकता है, ठीक है। थोड़ी सी मैथ ग्रेजुएट है, एजुकेशन है, module include mathematical modelling, very very important, क्योंकि maybe he is trying to apply for the role के मैथमेटिकल मॉडलिंग है, ठीक है। और एनी एनी टाउन स्कूल से उसने नौवीं दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं के एग्ज़ाम पढ़े हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद उसने अपनी एम्प्लॉयमेंट है helping customer access, inbound customer services, simple call centre job कर रहा है और मैथ की ट्यूशन पढ़ा रहा है, ठीक है। कोई और काम नहीं है, और वॉलंटियरिंग है, एक्टिविटी एंड स्पोर्ट्स है, ठीक है। मगर उसने क्या किया है, उसने अपने आप को सेल करने की कोशिश की है कि मुझे मैथमेटिकल मॉडलिंग है, रियल टाइम कॉम्प्लेक्स एनालिटिक और मैथमेटिकल फाइनेंस, ठीक है। That's how you try to sell yourself, ठीक है। अच्छा अब इधर क्या है, इधर ये एक जॉब डिस्क्रिप्शन आई हुई है, मेन ड्यूटीज डिफाइन की हुई है और एसेंशियल्स है। अब let's see how he और she Jane try to sell herself. Jane उसी तरह उसका address, email address, telephone number और अपना लिंक्डइन प्रोफाइल डाल दिया। Final year English and music under graduate with marketing experience, ठीक है, marketing experience and publishing company, ठीक है। और उसके बाद developing digital platform such as company website, social media, ठीक है। अब आप ये मार्केटिंग, आपको तो रफली आइडिया होना शुरू हो गया कि इसने क्या किया हुआ है, ठीक है। और seeking a position for marketing assistant and Oxford University Publishers, ठीक है। एजुकेशन उसने बीए किया हुआ है और यॉर्क से ये बाकी सारा कुछ है, ठीक है। लाजमी नहीं है आपने नौवीं दसवीं तक लेके जाना है, आप इस इस अप टू यू, ठीक है। मगर उसमें उसने देखो क्या हाईलाइट किया हुआ है, इंग्लिश, जर्मन, म्यूजिक, ठीक है। ये तीन सब्जेक्ट उसको बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर कोई जर्मन बेस्ड कंपनी है वहाँ अप्लाई कर रही है तो उसको पता चल जाएगा, ठीक है। अच्छा, रेलिवेंट वर्क एक्सपीरियंस, उसने work experience, duties and skill, creating and design, ठीक है। उसने डूइंग वर्ब्स लगाने आपने, branding guideline, using Adobe InSight and Photoshop, पता चल गया जी मुझे एडोब का बंदा चाहिए, मैं जाऊँ। राइटिंग स्किल्स, ई स्पोर्ट क्लाइंट, मैंने पूरा पूरा जुमला नहीं पढ़ा, ठीक है। UK licensing, IT skills, IT skills में क्या किया उसने, कोई खास नहीं है, बाय ईमेल एंड फोन शून कोई इतना खास नहीं है। अटेंशन टू डिटेल, ठीक है, organisation, very good formatting of duties and skill, कि उसने creativity, writing skill, administration, IT skills, attention to detail, organisation, ठीक है, बड़े बड़े अच्छे तरीके से उसने तीन चार को डिवाइड कर दिया। ये अर्ली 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 स्किल्स है, ठीक है। अदर वर्क एक्सपीरियंस, अब ये अदर वर्क एक्सपीरियंस है, ये पब्लिशर वर्क एक्सपीरियंस है, ये रेलिवेंट वर्क एक्सपीरियंस। आप देख रहे हो उसने सीवी को दो में डिवाइड कर दिया। ये वही एग्जांपल है जो मैं आपको दे रहा था कि टैक्सी ड्राइवर है मगर उसको एक साल का आईटी एक्सपीरियंस है, तो वो क्या करेगा, रेलिवेंट वर्क एक्सपीरियंस पहले डालेगा, फिर उसके बाद पुराने वर्क एक्सपीरियंस डालेगा और उसमें इतनी डिटेल जाने की जरूरत नहीं। और देख what what she is trying to sell herself, oral communication, initiative, networking, advertising, exactly map हो रहे हैं वो ऊपर की रिक्वायरमेंट के साथ। एडवर्टाइजिंग, ग्राफिक डिजाइनर अगर इन्हें चाहिए, मुझे मैंने जॉब डिस्क्रिप्शन सही से पढ़ी नहीं, देखे क्या चीज़ है, क्या चाहिए इन्हें। ऑक्सफोर्ड पब्लिशर है, पब्लिशर को क्या चाहिए, आपको नेटवर्किंग आनी चाहिए, ठीक है। नेटवर्किंग ये I P V, I P V four वाली नेटवर्किंग नहीं है, सोशल नेटवर्किंग, ठीक है। इनिशिएटिव होना चाहिए, oral communication. What she is doing, she is trying to connect herself, her previous जो स्किल्स हैं उनको इस रोल के साथ उसने कनेक्ट किया, वेरी वेरी नाइसली डन, ठीक है। उसके बाद उसने एक सेपरेट सेक्शन बनाया आईटी स्किल्स का और लैंग्वेजेस का और interest, writing, music, playing sport and references available on request, very very good. अच्छा, अब टॉम ब्राउन ने रफली उसी तरह five year environmental sciences student है, ठीक है, working in wild life trust है, looking for position wild life trust के लिए, और development skill marketing and communication, ठीक है। और उसी तरह उसने अपना रेलिवेंट मॉड्यूल्स, ये रेलिवेंट मॉड्यूल्स है, किस चीज़ से रेलिवेंट, जिस जॉब के लिए अप्लाई कर रहा है, ठीक है। Biodiversity law, communities, sustainable resources and biodiversity, ठीक है। और उसके बाद उसने अपने जो कॉलेजेस हैं, कॉलेजेस के बाद अपने एक्सपीरियंसेस डाल दिया, रेलिवेंट एक्सपीरियंसेस उसने डाले, रेलिवेंट के बाद अदर एक्सपीरियंसेस और practical conversation skill, driving licence, ठीक है, आप, आपको ज़रूरत पड़ती है। तो you need to, when you are applying for a role, you need to understand what that role demands from you. मगर इसके अंदर इसने क्या किया है, रेफरेंसेस डाले हुए। तो obviously what he would have done is to talk to his person and seek his permission कि भाई मैं आपका रेफरेंस डाल सकता हूँ, ठीक है। तो आई थिंक अगर हम इसको थोड़ा सा समराइज़ करें, हमने पीछे uh, अपने टेम्पलेट में क्या बात की, नाम है, ईमेल एड्रेस है, फ़ोन नंबर है, प्रोफाइल है, एजुकेशन है। एजुकेशन के बाद हम लोग किधर चले गए, relevant work experience, other work experience, interest और references. Simple is that, very straight forward आपका सीवी बन जाता है। और I hope you enjoyed this very first lecture, I really enjoyed it. मगर अब नेक्स्ट के अंदर हम लोग जो सा है स्किल बेस्ड सीवी की बात करेंगे। तो खुश रहें, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।